फ्रेंड, मैं kumar sourav Solar Academy में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज के वीडियो में 3 kilowatt off grid solar system के बारे में हम जानने वाले हैं। कितना Power Backup मिलेगा, मतलब कितने घंटे चलेंगे और कितना लोड आप चला सकते हो, क्या-क्या चला सकते हो, ये सारा डिटेल्स हम जानने वाले हैं। तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। जैसे कि हमने एक यहाँ टेबल बना लिया, इस टेबल में हम देखेंगे कि जो लोड होगा हमारे पास वो उसका नाम और वो लोड कितना होगा, मतलब क्वांटिटी भी यहाँ हम देखेंगे। अगर पंखा है तो कितना पंखा, बल्ब है तो कितना बल्ब, तो यहाँ हम देखेंगे उसका कितना पावर आता है टोटल को जोड़ के, तो वो पावर हम यहाँ पे देखने वाले हैं। टोटल लोड, इतने लोड पे कितने घंटे चलेंगे, तो Power Backup हम यहाँ देखने वाले हैं कि आपका इत-, जो भी लोड हो उसके अकॉर्डिंग कितना टाइम चलेगा, तो वो टाइम हम यहाँ देखने वाले हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले नंबर का जो हम लोड लेते हैं, मान लो कोई घर है, कोई भी घर हो सकता है, इसमें से आ-, जितना घर मैं बताने वाला हूँ तो हो सकता है कुछ इसमें आपका भी हो। तो चलिए फटाफट पहले नंबर पे देखते हैं कि मान लेते हैं कोई घर है जिसमें 6 एलईडी बल्ब लगे हुए हैं, कितने का भी हो सकता है, 9 वाट का, 15 वाट का। तो मैं एक एवरेज यहाँ पे कैलकुलेट किया हूँ सबका पावर। तो जैसे कि 6 एलईडी बल्ब है, 3 पंखा है, एक फ्रिज है, एक टीवी है। अब ये टीवी 21 इंच का भी हो सकता है, हो सकता है ये 24 इंच का भी टीवी हो। तो सबको अगर हम लेते हैं तो अप्रॉक्स जो पावर आता है वो तो 800 वाट जो पावर आता है, इस पे थोड़ा आगे पीछे हो सकता है। हो सकता है कि कोई पंखा 60 वाट का हो, हो सकता है कोई पंखा 70 वाट का हो या फिर कोई 80 वाट का हो, थोड़ा बहुत तो ऊपर नीचे हो ही सकता है पावर, लेकिन एक अनुमान कि 800 वाट आ जाएगा। अब ये जो ऊपर नीचे होता है कंपनी पे भी डिपेंड करता है कि कुछ कंपनी का सा-, 70 वाट लेता है पंखा, कुछ कंपनी का 80 वाट लेता है, तो ऐसे ही थोड़ा वेरिएशन में आते हैं लोड, और वो भी कंपनी पे डिपेंड करता है। जैसे कि इतने का अगर लोड रहेगा तो 3 किलोवाट का अगर आप सोलर सिस्टम लगाते हो तो आपको 13 घंटा से 14 घंटे का Backup आसानी से मिल जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। अगर आपका लोड जो है, दूसरा कोई घर है जिसमें 8 एलईडी बल्ब लगा हुआ है, 2 पंखा लगा हुआ है, 1 टन का एसी है, जी हाँ 1 टन का एक एसी है और एक फ्रिज भी है, तो अगर इतने का लोड है तो आपका लोड जो बनता है वो 1800 वाट का बन जाता है। और ये जो चलेगा 5 से 6 घंटे ही चल पाएंगे, क्योंकि आप एसी भी चला रहे हो यहाँ पे, तो ये 5 से 6 घंटे आपका Backup मिलेगा आपको। इसके बाद देखते हैं अगला जो तीसरे नंबर का लोड है। मान लेता हूँ कि कोई घर है जिसमें 8 एलईडी बल्ब है लगाया हुआ है, 4 पंखा लगाया हुआ है, एक कूलर लगाया है, एक फ्रिज लगाया है, एक टीवी लगाया है। अगर इतने का लोड है तो आपका जो लोड बनेगा वो 1100 वाट का लोड बनेगा। और इतने लोड पे अगर आप चलाते हो लगातार, ये मैं आपको फिर से एक चीज़ बता दूं, मैं ऑलरेडी मैं इससे रिलेटेड मैं बहुत सारा वीडियो अपलोड कर रखा हूं, 1 किलोवाट का, 2 किलोवाट का, 1 किलोवाट का ऑफ ग्रिड भी, ऑन ग्रिड भी, हाइब्रिड भी, और फिर उसका Power Backup भी बताया हूँ। 2 किलोवाट का same off grid, on grid, hybrid, फिर उसका Power Backup. तो ऐसे वीडियो भी मैं अपलोड कर चुका हूँ। उसमें मैं पहले भी बताया हूँ कि जो आपका यहाँ पे लोड होता है, चाहे आप जितना भी ये लोड लगा रखे हो, तो वो डिपेंड करता है कि आप लगातार चला रहे हो तो इतना घंटे चलेंगे। अगर इसमें से आप कुछ ज़रूरी तो नहीं कि कूलर आप लगातार नौ घंटे चलाओगे, या कोई फ्रिज तो खैर चलेगा ही, पंखा सारा पंखा आप लगातार नौ घंटे चलाओगे, आपका जितना एलईडी है सब लगातार चलेगा। मतलब कोई भी चीज़, चाहे इसमें हो इसमें हो, चाहे आने वाला हो, तो कोई भी चीज़ आपका लगातार तो चलता नहीं है। तो आप उसमें बंद, कोई बंद करते हो, कोई चलाते हो, फिर कोई बंद करते हो, ऐसा अल्टरनेट होता रहता है। तो इसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो आपका ये इतना घंटा नहीं, आपका पूरा दिन वो देख लेगा, क्योंकि यहाँ पे जो तेरह घंटा चौदह घंटा दिया हूँ या नौ से दस घंटा, तो ये भी लगातार चला रहे हो तब इतना घंटा चल रहा है। तो इस चीज़ का आप देख लेना। तो चलिए चलिए आगे चलते हैं हम लोग। तो आगे जो है फोर्थ नंबर का कोई घर है, मान लो उसमें आठ एलईडी बल्ब लगा हुआ है, चार पंखा लगा है, दो टीवी लगा है और एक वॉशिंग मशीन लगा हुआ है। इतना सारा चीज़ है अगर आपका, तो 900 वाट का लोड बनता है। अब यहाँ पे 900 वाट का लोड कितने घंटे चलेंगे, तो 13 से 14 घंटे ये चल जाएंगे। जरा एक चीज़ गौर करना, यहाँ पे मैंने 800 वाट दिया था, ये भी 13 से 14 घंटे चल रहा है। यहाँ 900 वाट का लोड है तब भी ये 13 से 14 घंटे तक चल रहे हैं। तो यहाँ पे क्या खास बात है, तो देखो यहाँ पे कि यहाँ पे वॉशिंग मशीन है, और वॉशिंग मशीन क्या है, आप लगातार चलाते हो लेकिन आप 13 घंटे तो चलाओगे नहीं, दस घंटे तो चलाओगे नहीं, तो आप क्या करोगे, हार्डली कितना भी ज़्यादा चलाओगे तो एक घंटे चलाओगे। इस वजह से ज़्यादा पावर यहाँ पे दिखा रहा है, वो पावर जो होता है वो एक घंटे का होता है। अगर एनर्जी कैलकुलेट करेंगे तो एनर्जी बहुत कम हो जाएगा यहाँ पे, इसीलिए ज़्यादा पावर होने के बावजूद भी ये ज़्यादा टाइम तक चलेगा, क्योंकि ये जो है आपका वॉशिंग मशीन ये लंबे टाइम तक नहीं चलता है, हार्डली एक घंटे तक चलता है। ये इनफैक्ट ये भी हो सकता है कि ये पंद्रह सोलह घंटे भी चल जाए, क्योंकि बाकी जो लोड है बहुत कम है, आठ एलईडी, चार फैन, दो टीवी, ये बहुत कम है, ये पंद्रह सोलह घंटे भी आसानी से चलेंगे इतने लोड पे, क्योंकि मैंने बता दिया आपको कि वॉशिंग मशीन सिर्फ एक घंटे हार्डली चलते हैं। चलिए आगे चलते हैं, अगला जो लोड देखते हैं। तो अगला जो लोड है इसमें खास बात है, अगला जो मैं तीन बताने वाला हूँ यहाँ पे बी एच के के अकॉर्डिंग मैं बताने वाला हूँ मैं। अगर टू बी एच के का किसी का फ्लैट है तो उसमें क्या क्या हो सकता है, अनुमान लगाते हैं तो छः एल ई डी बल्ब हो सकता है, तीन ट्यूब हो सकता है, चार पंखा हो सकता है, तीन टीवी हो सकता है। हो सकता है कि दो रूम में दो टीवी लगा हो, एक हॉल में लगा हो, और पंखा भी जो है हॉल में दो पंखा लगा हुआ। अनुमान लगा कि ये ने ये चार्ट बनाया एक, तो इसका जो पावर आता है 850 वाट आता है। इसको जो हम चलाएंगे तो 12 से 13 घंटे का Backup मुझे आसानी से मिल जाएगा, इतने का अगर लोड हो। और यहाँ पे एक और चीज़ मैं बता दूं आपको, अगर आपका जो फ़ोन चार्जर भी रहे ना, फ़ोन रहे फ़ोन चार्जर, तो उसको मैंने स्किप कर दिया इसमें, सब में है, आपका किसी भी लोड का रहेगा तो फ़ोन चार्जर ज़्यादा पावर कंज्यूम नहीं करता है तो उतना तो चलेगा ही। आप किसी भी लोड हो सब में आप वो चीज़ जोड़ सकते हो। थ्री बी एच के का अगर किसी का फ्लैट है तो वहाँ पे हम देख सकते हैं सात एल ई डी बल्ब हो सकता है, चार ट्यूब हो सकता है, पांच पंखा हो सकता है, इतना सारा चीज़ यहाँ पे हो सकता है। तो उसका पावर बनेगा तो हज़ार वाट पावर बन सकता है। और इतने पावर पे हम अगर चलाते हैं लगातार तो 10 से 11 घंटे का Backup मुझे आसानी से मिल जाएगा। अगर रोक रोक के चलाएंगे, जाहिर सी बात है सब कुछ तो लगातार चलाएंगे नहीं, तो ये अच्छे खासे टाइम तक चल जाएगा, मतलब 15-16 घंटे आराम से चलेगा। ये लगातार चला रहे तब तो 10 घंटे 11 घंटे चल रहे हैं।
चलिए आखिरी देखते हैं हम लोग, जो किसी का घर हो, मान लो कि वो आठ एलईडी बल्ब लगा हुआ है, पाँच ट्यूबलाइट लगा है, छः पंखा है, पाँच टीवी है, ये जो फोर बी एच के का ये फ्लैट है तो इसका पावर क्या होता है 1200 वाट। हो सकता है कि फोर बी एच के तो जाहिर सी बात है एसी भी होगा, कूलर भी होगा, तो मैंने उसको स्किप कर दिया। अगर आपका एसी कूलर है तो यहाँ से एक आप देख अनुमान लगा ही सकते हो, यहाँ से, यहाँ से देख के आपका जो भी लोड है आप लोड बताओ, मैं देखूंगा तो उस पर मैं अलग से भी एक वीडियो बना के अपलोड कर सकता हूँ। ऐसा कुछ नहीं है कि आपका लोड अगर है इसमें से नहीं है, आप जितना भी लोड रखे हो तो आप कमेंट करोगे तो मैं स्पेशली भी उसका वीडियो बना के अपलोड कर सकता हूँ। तो यहाँ हम फिलहाल चलते हैं फोर बी एच के का जो फ्लैट है उस पर बारह सौ वाट का लोड बनता है, Backup देगा हमें नौ से दस घंटे का Backup आसानी से हमें मिल जाएगा। तो आज हमने जाना इतने सारे Backup, मतलब यहाँ पे हम देख पाओ लगभग सात अलग-अलग फ्लैट का, अलग-अलग घरों का जो कि अलग-अलग लोड हो सकता है, उसका हमने power backup देखा, क्या-क्या चीज़ हम चला सकते हैं और कितना power backup देगा, कितना लोड होगा, सारा चीज़ हमने जान लिया। ये था थ्री किलोवाट ऑफ ग्रिड का। मैं टू किलोवाट का भी अपलोड कर चुका हूँ, वन किलोवाट का भी कर चुका हूँ और आने वाला जो फोर किलोवाट, फाइव किलोवाट भी होगा कि उतने का अगर आप solar सिस्टम लगाते हो तो उस पर क्या-क्या चीज़ चला सकते हो। अगर मान लो कि आपका बहुत कम लोड है, इसमें इतना लोड नहीं है, इतना कम लोड है, तो आप टू किलोवाट वाला वीडियो देखो, उसमें आपको ज़रूर मिल जाएगा आपके अकॉर्डिंग का लोड कैलकुलेशन। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कोई नए Topic के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।